पुम्बशिष्ट कुम्बवध भवगवत अमार्य मुनिंद्र देवार चित सेखराय चंद्रार कवईश्वा नरलो चनाय तस्मय वकाराय नमस्षिवाय नमस्कार स्वागत है आपका आज का गुड़लग में हर रोज की तरह हम उपस्तित हैं आपके समख्ष किस्मत के सितारों की चाल को बताने वाले शोग को लेकर जिसका नाम है आज का गुड़लग अपके मनुकामना के अनुसार शिवको रिजह सकते हैं शिवको खास्तवर प्रसंद कर सकते हैं यह सारे रहस हम आज के कार्यक्तर में उपस्तित करेंगे सबसे पहले बात कर लेते हैं आज के पंचांग की पंचांक अनुसार से शावन चल रहा है शुक्रिपख्ष में दिमान है और सात रस मवार का दिन है और 37 सौने सौने सींवार के दिन काँडे लिए लिए शुक्रिपख्ष कीतिपा जाता है खास तोर में बामदेव, सद्ध्युजाद, अगोर मंत्र को जब करकर असाध्य से असाध्य काम भी भगवान के द्वारा पूर्ण करा लेते हैं, मनुकामना सिद्धी करा लेते हैं और आज नक्षेत्र भी भूछ शुब विद्यमान है शुब महूर्थ का समय नोट कर लिजे, वो रहेगा सुबह 11 बच के 40 मिनट से लेकर 12 बच के 20 मिनट तक, इस समय कोई किन्या कारे आरम करना हो तो उसका लाब दे सकते हैं राहुकाल को भी चाल लिजे, राहुकाल का जो समय है, आज सुबह 8 बच से लेकर 9 बच के 52 मिनट तक रहेगा, उसके साथ साथ आपने काम को आरम करते हुए आप शुब कारे कर सकते हैं भवान शिव को प्रसंद करने के लिए सभी लोग शिवलिंग के जलाबिशे करने की विवस्था बनाते हैं और जो भवान शिव का जलाबिशे करते हैं, भवान उन पर प्रसंद लोते हैं जगत में भगवान शिव ही ऐसे देवता है जिनको प्रसंद करना सबसे सरल है जल से वी उनको समर्पित कर आप प्रसंद कर सकते हैं और शास्त के उसार से क्या प्रत्रक्ष के उसार भी आपनी मनोकामनाओं के सिद्धी प्राप्त कर सकते हैं बात मनोकामना क्यों है तो नोट सूत में उसको बाद कर काली जी के मंदर में कोई पीपल का पेड़ हो आज की पितिपता के शुर्योग में जाकर वहां बांद दीजे देखेगा धीरे-धीरे आपकी मनुकामना प्राप्ति के पुर्ट में यानि आपकी मनुकामना सिद्धी के योग अधुत रूप से पढ़ दामबत्य जीवन सुथ में रहेगा प्रयास करें कुछ शुब रास्ता अपनाने का प्रयास करें आज के दिन में शुब अंग जो है साथ रहेगा शुब रंग जो है क्रीम और सफेद आपके लिए दिखाई देता है सफेद कबड़े पहनना आपके लिए बेहत शुग है यही उपाय है, इसका लाव लेने का प्रयास कीजिए, ब्रक्राशी वालों के लिए आज का दिन कैसा है, चाल लीजिए, आज का दिन आपकी ग्रहों के अनुसार से मिला जुला सा रहता दिखाई दे रहा है, बैपार में कुछ नए अफसर आपको प्रात्वोते दिखाई दे जिनको लेकर आपका मन प्रसंद हो सकता है, आर्थिक दिष्टिकोंड से आज का दिन, मुझे ग्रहों के योगा योग के उसास उत्तम दिखाई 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 आपके लिए जो शुब अंक आज की गर्दावों से निकल रहा है, छे जियां, छे अंक आपके लिए बेह पूत्रुक से बढ़ेगी, अगली राक्षिए बात करें, उससे पहले एक वट्सप ले ले लेने हैं, जो वट्सप आया है दिल्ली से, अन्शुमाला जी का वट्सप है, वो कह रही है उनका जीवन जो है पुरा निरस्सा हो गया है, यारी टेस्ट आना जीवन में ऐसा भा बहुत जीवन में उनती दाने के अयोग बनाता है, सावन के महीने में बारिश जब भी हो, तो कोशिश करें उस पानी को एक तामर पत्र में एकटा करने, तामर के पात्र में एकटा करने और ढकन बंद करकर अपने घर की उत्तर कूर्व दिशा में उसको रग रहे हैं, और जब भी घर से बाहर जाएं, थोड़ा सा अपने उपर छिडख लिया करें, आप देखेगा, जो खुशाली आपके जीवन में आपको लगता है नहीं है, या धनलाब होना कम हो गया है, इस जिंदगी में या कोई मकसद सामने आता है, और विशेश कर उससे लाब नहीं हो प कर लेते हैं, राशी नमबर 3, मितन राशी वालो, मितन राशी वालो आपके लिए कुछ नया काम शिरुवात होने के लिए आज को अच्छा दिखाई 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 देए, आपके लिए जो अंग के शुब मुझे गड़नाओं के अनुसास दिखाई देता है, वो नेटी रंग शुब रहेगा आप खास्तों पर चन्दमा के मंत्र का जब करते हुए आज का दिन का आरभम करिए देखेगा धीरे धीरे आर्थिक स्थिती बहतर होने के अर्भुत योग बनेगे करक राशी वालों के लिए आज का दिन कैसा है चल ब्रधान करक राशी वालों आपकी राशी के अदूसार से मन में कुछ नया विचार आइडिया उत्पन होता दिखाई दे रहा है परन्तु साथा नहीं का उसको गुट रखने का प्रयास कीजेगा किसी की बातों मर आएंगे तो परिशानी आत दिखाई दे रहे हैं आज आज आप किसी प्रियेजर वेक्ति को शुब समाचार मिलते दिखाई दे रहे हैं तो लाग लीजे समय का आगे बढ़ने के योग बनाएं आपके लिए जो अंग के शुब है वो आठ है और खास्ता परे काला और नीला रंग ब प्रशन आया है रजनी त्रिपाटी जी का उन्होंने लिखाए कि उनके बड़े बेटे की शादी से खास तौर पर जब भी प्रयास करती है आगे बढ़ाने की शादी की बाद कुछ ने कुछ परेशानी आयाती है रिष्टा भू नहीं पाता काफी परेशाद है कोई उपा आप ही धारन खरवादे उनको प्रती दिन शुबह शिवाले में जाकर 108 वार अगोर मंत्र का रिट्यपति जब करते हैं अगोर मंत्र इसकार से माघो अगोर इभ्यो जब कोई काम हो ही ना रहा हो हमने प्रत्यक्ष कई बाल करके देगा अपने आक्श्रम में यंग्य के द् तबिया, गोर मंत्रा, गोर कल्प का प्रियोग करने से अद्बूत रूप से लाप्राप्त होता है और खास तरब इस मंत्र का जब करते हैं वे शिवलिंग पर केसा और गाये कर्चे दूद से अभिशेक करें देखें कहीं न कहीं जो बार-बार बात कटी थी बन जाएगी विश्वास की जरूवत है शद्धा की जरूवत है करिए रास्ता हमने बताया आपको लाप्राप्त होगा आज इस कारिकर में आप हम आपको बताने जा रहे हैं शिव की पूजा करते समय किन-किन बातों की साध्धानी बरत्नी चाहिए देखे हर कर्मकारणि की सिध्धान्त के अनुसार से कुछ नियम है यदि आप उन नियमों को नहीं पारणि करेंगे तो आप जो कर्म करते हैं वो निश्वक हो जाता है हम आपको बताने जा रहे हैं को साध्धानियों के बारे में नोट कर लीजिए बहुत सारे लोगों को अज्यानता के कारण से तांबे के लोटे से भगवान को अभिशे करते वक्त दूद चड़ा देते हैं यह नहीं करना चाहिए यह एक अपराद है देखे दूद खामेशा पीतल या चांदी के बत्तन से ही भवान को समर्पित करने का प्रयास करने वह आजकल वैसे आप स्टील को यूज भी करना चाहिए वारे कहीं नियम नहीं इसका लेकिन सबसे श्रिष्ट जो है वो पीतल या चांदी यही पात सबसे श्रिष्ट है इनका उप्यों करने का प्रयास करना चाहिए यह अन्यता बिल्कुल अदुत रूप से लाप्राप्ती क चाहिए जो भी आप यह चलाकर चोड़ाए और फिर वही सफाई रही शुद्ध जल से श्नान नहीं कराए इस बात का द्यार लगना चाहिए जो भी आप चाहे आपने द्रवे से शनान कराया, चाहे आपने दहीं से कराया, चाहे दूट से कराया, चाहे इत्र से कराया, या भस्म से कराया, उन सब के शनान कराने के उपरांत आप शुद्ध जल अवश्य साफ कर दें उसको, आनिता ये अपरात्मा जाता है, बहुत सारे लोग शिव उपर दूपत्ति कियों उनको भी ताप लगता है थीक है आप विश्वास रखते नहीं विश्वास अंदर जगाने का प्रयास करें कि साक्षात पथर नहीं वो मूर्तिमान शिव साक्षात आपके सवक्ष्विराजमान है तव वास्तुएकता आपको लाप मेलेगा शिवलिं चड़ता रहे, यही सबसे उत्तम है अनिणखा, वो पूजा का एक अप्राद माना जाता है खिशेक में जलेरी के समय पर जलेदी में दूढ़े अनिखा दूढ़ ना डाले इस बाद का घ्शेता है शिविलिंग पर सिंदूर नहीं चड़ता रोली नहीं चड़ाए चाहती है कि एवल शास्त्र में चाहा गया है कि शिवरात्री के दिन रोली भवान को अर्पित की जा सकती है इसके इलावार नहीं वैसे चंदन सबसे श्रेश्ट है भवान को लगाना चाहिए चंदन को लगाने का प्रयास कीचे उससे अपको लाप रा शिवलिंग पर इस बात का ध्यार दखें कि शिवलिंग जहां जल निकल रहा होता है उसकी तरफ से लागन कर लोग चले जाते है अज्ञानता वश शिवलिंग की आधी प्रदक्षणा ही कि जाती है जिदर से शु करके जहां से शिवलिंग अजल खतब हो राए उसको लाग भगवान के बंदिर में जाकर आप खास तोर पर कई काम करेंते हैं केतकी का पुष्प समरपित करते वहाई केतकी पुष्प भवान को नहीं चपड़ारा चाहिए पुष्प जैसे उतफन न होते हैं व्याइसे शिविलिंग पर समप्पित करें। बिलवपत्र उल्टा करके भगवान शिविलिंग पर समपित कि आता है। यानि जब जहां से उसका चीकना पाता है पुँझे पर भवान शिविलिंग की तरफ. इस बात का ध्यान रखना चाहिए कि जलेरी श्रिंगी का उपयोग करें परंटु शंक का उपयोग ना करें छोटी छोटी बात हैं उनका ध्यान रखेंगे तो आपकी पूया सभवान सहर्श स्वीकार करें सिंग राशिवालों के लिए आज का परविश्वल क्या है जान दिजिए यदि आर्थिक लेंदेन में आज सोच रहे हैं तो आज का दिन उत्तर नहीं इस बात का ध्यान रखने का प्रयास कि जो भी काम करें आर्थिक सम्द्ध में धन सम्द्धित थोड़ा संभल के करने का प छे आपके लिए बेशुब है शुब रंग में खास तौर पर गुलावी रंग आपके लिए शुब रहेगा आज भोजन का पहला हिस्सा निकाल कर गाउपो सबर पर कुशेश तौर पर कीज़ेगा अवश्य कीज़ेगा आपका स्वास्त अच्छा रहेगा कंणे नाशी मा आपके रखने की जरूवत दिखाई देती यदि ऐसा ना हुआ तो आर्थिक संकट आपके समक्ष आ सकता है आपके लिए अंक शुब पांच है और खास तर पर हरा और फिरोजी रंग भहुत शुब रहेगा घर से खास तर पर गंगा जल को किसी ना किसी रूप में प्रियो और आ गया राजिस्तान से दोस्ता जिले से विपिन घहलोजी का प्रश्ण आया है उन्होंने प्रश्ण में पूछा है कि उनकी फुली में काल सर्प योग बना हुआ है कैसे दूर करें काल सर्प योग को अनेक अनेक प्रकार जिक से अनेक अनेक पाई लोगोने बताए है देखिए खुड़ी में कालसर प्योग जब बन जाता है तो इस प्यूपर एक बात्र भगवान श्युवी ही है जो उससे मुटि दिला सकते हैं तो उनकी खास तोर पे वासना करने का प्रयास करें मामुल कुण्य मंत्र का जब करें वामदेव कल्ब का जो प्रयोग है वो सबसे श्रिष्ट है वामदेव कल्ब का मंत्र है इस वामदेव कल्ब के मंत्र के द्वारा हमने जब भी जिसका भी प्रयास किया कालसर प्योग दूर करने के लिए उसका कालसर प्योग सिद्ध यंद्र कराके इस मंत्र सिद्ध लाप टाप तक और कोश करे काले तिल से भवान का पूजन करते हुई इस मंद्र का अप्योग करे देखी का आपको लाप टाप टोगा महादेव के मंद्र में जाकर नित्यपति उनका पूजन करें देखिए आपको लाप टाप तुला राशी वालों के लिए आज का दिन कैसा है जानलीचे आज आपी राशी के अनुसार से आपके लिए समय मध्यम रूप से खल्दाटर दिखाई दे रहा है वेपार अब अच्छे अनुभवों से आपको लाब मिल सकता है अनुभवी लोगों का सहला लेने का प्रयास कर संदान के लिए आज थोड़ा समय कष्ट के दिखाई देता है शारी कष्टोनी के योग है अंक साथ आपके लिए शुब है क्रीम और सफेदंग विशेश तोर पे शुब रहाएगा सेहत के लिए खास तोर पे भुजन का दान करें और हो सके तो पूर्वकी तरफ मुख करक आज कर दिन आपके लिए उत्तम फल्दाय करेंगा आये में विद्धी के नए स्कूत्र बन सकते हैं खास्तों पर लाप्रापतियों के जीवन के में प्रेमिक जीवन में आपको नई उजा का संचार होने के योग दिखाईती थे आज लंबे समय से चल रही कोई डील फाइन स्थिती बनेगी उनका आश्यवाद में अब समय है प्रश्ण विज्ञान के बारे में बात करने का स्वप्न विज्ञान के समय में एक प्रश्ण भी आ गया है वट्सप्ति मात्यम से और बिहार से सुपोल जिले से प्रशान्त राय जी लिखते हैं कि उन्होंने सपने में तृष्ण देखा और जानना चाहते हैं उसका संकेत क्या है सपने में दिख दिखाई दिना शुम संकेत नहीं है देंकि भवान शुब के साथ दिखाइक तो बात अलग है पनें तु कैसे वैसे ही अगर त्रिशूल दिखता है शूल का दिखना किसी दुख का कारण बन सकता है चिंता के योग बनते दिखाई दे रहे हैं पडोसियों से बेवजय जगड़ा की फंधावना दिखाई दे इसलिए अपने काम से काम रखने का प्रयास कीजिए वह सके तो पीली चीजों वह दिखाई दिखाई दे रहे हैं या उसका भाव दिखाई दे दे दादा जी जीवित है तो आपका सपन में दिखाई देना उनके शारीनिक कष्ट को समझ लिजेश परणतों देरिए दादा शरीर नहीं है वह स्वहवासी हो गये तो उस समय उनकी आपकी आयू में कावन का मीना चल रहा है उनके मंतर का जब करें आगे संबन्दी सबस्याओं से ठीक होने के योग बनेंगे और खास तो पर अपनी सेहत का ध्यान रखिएगा धनूराशी वालों के लिए आज कर दिन कैसा रहेगा चानल लीजे आज कर दिन आपके लिए कुस्तरूपे समान मे लोग से आगे चलता दिखाई दिराये परिवार में कोई समत्ति विवान और आपके लिए शुग रहेगा शुग अंग यो है और शुगक रंग उतले होगा अपके इन-नले मकर राशी वालों के लिए आज का दिन कैसा है जान लिजे आपका अधिगिन जो है वो आपका फोड़ा सा मध्यम रूप से फल दायक दिखाई दिखाई दिता है राजमीतिक शेतर में कारेरत जो लोग है उनके लिए अच्छा आफसा मिलता दिखाई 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 दे रहे अंक आपके लिए भी आज की गर्णाओं के अनुसा से छे शुब दिखाई दिता है एक प्रशन की इस समंद में प्रशन जो आया है वह वह है बिलनोर से सुभाष श्री का उनकी हतेली में खास तवर पर बहुत पसीना आता है और वैसे कुछ मुद्रा जानना चाहते हैं किस प्रकार से पसीना जो कम हो देखिए हतेले पर पसीना आना जलतत्त्म को संतुलन ब बेस पर लगाकर फिर अंगुष्ट को उससे दवा देरा दूसरा अगुटा उपर से लगा देरे से यह जल शामक मुद्रा बन जाती है इसका आप उप्योग करें हो खास परबर मसालेदार भोजन तले हुए भोजन को अवाइट करने का प्रयास के दिए कुछ दिन में लाब की धनहानी होती दिखाई दे रहे इसलिए थोड़ा साभधानी उस शेत्र में लखने का प्रयास कीज़ेगा अंग आपके लिए चार शुब है भूरा और सलेटिरिंग आपके लिए शुब रहेगा चावल का जान करें खल्याण होगा अब बची मीन राशी वालों के भवि यानि लें दिन साभधानी के साथ जरू होते हैं उसके लिए समय उत्तर नहीं है अंक आपके लिए एक शुब रहेगा नारंगी और सुनेहरा रंग आपके लिए शुब है श्वान को खास्त और पर सुबह सुबह रूटी दाले आपका केदू प्रसंद होगा जिवन में उ पुष्ट्र आसन किस प्रकार से की जाता है उस्ट्र यानि उंट देगे किस प्रकार से आसन को करना है हमारे श्वी प्रणारमंत्र जी आपको करके दिखा रहे हैं उसको करने से आपका लाब प्राप्त उसकी ये फॉमिशन है उस्ट के उट के समार हो जाती है उस्ट्र आ तरह बैठ जाए उसके बाद फर्श बैठने के बाद दोनों के बल पर खड़े होने से वज्रासन करने के बाद दोनों घुट्णों पर खड़ो जाए और हाथ को हातों से पैरों के जो एरिया है उन पर हाथ रख लें यह लंबा गेरा सांस पड़ते हुए अपनी कमर को उठा होगा है माम ड्रेंगी करेंगी के लाद आप चलते अब कर लेते हैं हेल्दी कि देगिए कोविट पूरे भयावा स्थी में तोरे विश्वर मना हुआ हुआ है और साथ-साथ आज कल बारिश का मौसम चलता है ऐसे में पसीना बहुत आता है और पसीना आने के साथ-साथ में नीम्बू पानी का तोड़ा सरस उसमें बुरा हुआ जीना आस्तमर पर जाल दीजिए उससे आपके अद्बूतुरूप से लाप राप्त होगा आपके शरी में sodium potassium की जो बात्रा है वो ठीक हो जाएगी आपके शरी में यूरीन संबंदी बहुत समस्या हो जाती है जब बारिश के वस्तम चल रहा होता है तो पसीना आदा है तो यूरीन कामान लगता है तो उससे शरी में टॉक्सिंस बहुत एकट प्राप्त होगा पाचन तंत्र को ठीक करने में भी नीमू और जीरा अद्बूत रूप से लाप देने वाला है तो आप इसका उव्योग करिए आपको लाप राप्त होगा इस प्रकार से हर रोज हम आपके समख्षु पस्तित होते हैं आपको healthy tips से लेकर आपके जीवर में ग्रहों का खेल क्या चल रहा है वो सब आपको समख्षु पस्तित होंगे और बताएंगे कल का दि हुआ हुआ है ुझा